चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियो की सूचनाएं आपको मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 13 नवंबर 2024, दिन बुधवार, कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि रात दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। इसके बाद त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र प्रारंभ होगा। परिघ योग शाम चार बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा, जिसके बाद शिव योग प्रारंभ होगा। भवकरण सुबह दस बजकर पांच मिनट तक रहेगा और फिर बालवकरण होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर पचास मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा मीन राशि में संचार करेंगे और सूर्य तुला राशि में स्थित रहेंगे। 13 नवंबर 2024 बुधवार का दिन कोई नया काम शुरू करने के लिए विशेष रूप से शुभ है। अगर आप अपनी नौकरी या करियर में बदलाव लाने या कोई नया संबंध बनाने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए अनुकूल है, तो आज का दिन इससे बेहतर नहीं हो सकता। अगर इसमें कोई जोखिम भी महसूस हो तो भी एक मौका जरूर लें और सब कुछ वैसा ही होने की पूरी संभावना है जैसा आप चाहते हैं। परिवार के साथ समय बिताना इस समय अत्यंत महत्वपूर्ण है। उनके साथ भोजन साझा करें या कोई फिल्म या कार्यक्रम देखें। आपकी कड़ी मेहनत आपको न केवल इनाम बल्कि नए अवसर भी प्रदान करेगी। किसी मित्र या पड़ोसी से जुड़ी समस्या आपकी यात्रा या अन्य योजनाओं में देरी करवा सकती है। आज का दिन आपके लिए बेहद भाग्यशाली साबित होगा। अतिरिक्त मेहनत के कुछ घंटे आपको धन और प्रसिद्धि दिलाएंगे। जो कुछ भी आपको मिल रहा है, आप सच में इसके हकदार हैं। जीवन के प्रति आपका दृष्टिकोण यह तय करता है कि आप भविष्य में क्या बनेंगे, इसलिए हमेशा सकारात्मक रवैया अपनाएं। आज का दिन आपके लिए सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाला रहेगा। अगर आप किसी काम को लेकर लंबे समय से इंतजार कर रहे थे तो वह भी आज पूरा हो सकता है। व्यावसायिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा और कामों में जो भी रुकावटें आ रही थीं वे भी दूर होंगी। आपको अपने पिताजी की कोई बात बुरी लग सकती है, लेकिन साझेदारी में काम करना आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अपने खानपान पर ध्यान देना जरूरी होगा। माता-पिता के आशीर्वाद से आपका कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। सामाजिक और धार्मिक कार्यों में भाग लेने से आपकी यश और कीर्ति में वृद्धि होगी।
यदि परिवार के सदस्यों के बीच आपसी मनमुटाव के कारण टकराव की स्थिति उत्पन्न होती है तो बेहतर होगा कि आप चुप रहें और बातों की मधुरता बनाए रखें। शाम का समय आप अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती में बिताएंगे। आज यदि आप विदेश से व्यापार कर रहे हैं तो आपको अच्छा लाभ मिल सकता है। आज आपको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। नौकरी पेशा लोगों को किसी भी प्रकार के विवाद से बचना चाहिए और अपने काम पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। शाम का समय देव दर्शन के लाभ में व्यतीत होगा। आज आपके मन में कई प्रकार के विचार आएंगे और नई योजनाओं पर भी काम होगा। आपका बोलचाल का लहजा दूसरों पर अच्छा प्रभाव डालेगा। आज आप अपने गुणों के माध्यम से आर्थिक और व्यावसायिक मामलों में सफलता प्राप्त करने में सक्षम रहेंगे। युवा अपने करियर को लेकर गंभीर होंगे और पुराने विवादों को हल करने के लिए आप और अन्य लोग भी प्रयास करेंगे। सामंजस्य से हर समस्या को सुलझाया जा सकता है, यह बात आपको समझ में आएगी। वर्तमान स्थिति कई मुद्दों को सुलझाने के लिए उपयुक्त साबित हो सकती है। फिलहाल बड़े टारगेट पर फोकस करने के बजाय छोटी-छोटी बातों पर ध्यान देकर अपना तनाव दूर करने की कोशिश करें। रोजमर्रा की गतिविधियों में आ रहा बदलाव बड़े लक्ष्य को हासिल करने के लिए मददगार साबित हो सकता है। साथ ही जीवन का आनंद लेना भी आप इस समय सीखेंगे। नौकरी पेशा लोगों को अपने कामकाज में आ रहे बदलावों को स्वीकार करना होगा। जो भी बातों का विरोध करेंगे वह भविष्य में आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है। किसी भी नकारात्मक परिस्थिति में धैर्य खोने के बजाय विनम्रता से पेश आना जरूरी है, क्योंकि इससे विवादों को आसानी से सुलझाया जा सकता है। पारिवारिक संबंधों में किसी बाहरी व्यक्ति का हस्तक्षेप स्थिति को खराब कर सकता है, इसीलिए विवेक से काम लें और कुछ समय बच्चों के साथ भी बिताना जरूरी है। अब बात करते हैं लव लाइफ की। वैवाहिक संबंधों में मनमुटाव की वजह से दूरियां बढ़ सकती हैं, लेकिन बेहतर होगा कि घर के मामलों को आपस में बैठकर ही सुलझाएं। आज का दिन अपने संबंधों को नए स्तर पर ले जाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आप पहले से किसी के साथ रिश्ते में हैं तो आज आप इसे अंतिम रूप से स्वीकार कर सकते हैं। आप परिवार शुरू करने के बारे में भी विचार कर सकते हैं। जो लोग अकेले हैं वे किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मिल सकते हैं जो उनके भविष्य को काफी प्रभावित करेगा। अपने करीबियों के साथ समय बिताना न भूलें। आपका साथी आपके परिवार के प्रति आपकी जिम्मेदारियों को अच्छे से निभाता है, इसलिए आपके जीवन में खुशी और संतोष है। अपने साथी का भी ध्यान रखें और उनकी पसंदीदा मधुर आवाज में उनके लिए गाना गाएं।
शिक्षक या पिता के लिए यह समय कुछ संकटपूर्ण हो सकता है। आज आपके पास कुछ अतिरिक्त पैसे हो सकते हैं और आप सोच रहे होंगे कि उनका क्या करें। सही निर्णय लें, कंजूस न बने और अपने साथी को कोई अच्छा उपहार जरूर दें। अपने रोमांटिक भावनाओं को भी व्यक्त करें। इससे आपका रिश्ता और भी मीठा और रोमांचक हो जाएगा, जो कि बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं करियर की। यह समय बैंक, फाइनेंस या धन से संबंधित काम करने वालों के लिए थोड़ी परेशानी भरा हो सकता है। अगर आप गायन, नृत्य या फैशन में निपुण हैं तो अपनी कला का खुलकर प्रदर्शन करें। कार्य के मुताबिक ही फल मिलता है। नियम के पेड़ से आम की उम्मीद नहीं रखी जा सकती। आर्थिक दृष्टि से आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। आपको ऐसी बातों या विचारों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए जिससे आपका कार्य या उत्पादन दूसरों से अलग और विशेष बने। चिंता ना करें और आगे बढ़ें, आपकी मंजिल जरूर मिलेगी। आज आप सकारात्मक ऊर्जा से भरे हुए हैं। आज आपको हैरान होने की संभावना है, क्योंकि आपके प्रबंधन कौशल की वजह से आप पाएंगे कि आपने कितना कुछ हासिल किया है। आपके सारे बकाया कार्य पूरे हो जाएंगे और योजनाओं के रास्ते में जो भी रुकावटें थीं वे पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। आप न केवल आसानी से अपने सभी कार्यों का बोझ खत्म करेंगे, बल्कि आगे के रास्ते भी साफ हो जाएंगे। आ, आप न केवल सक्षम होंगे, बल्कि अपने उत्साह के साथ आप अपने आसपास के सभी लोगों को प्रभावित करने में भी सफल होंगे। व्यावसायिक गतिविधियां बेहतर होंगी और किसी नए काम के लिए योजना बनाने का यह एक बेहतरीन समय है। हालांकि इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित व्यवसाय में किसी भी डील को करते समय जल्दबाजी से बचें। नौकरी पेशा लोग अपनी कार्य प्रणाली को बेहतर बनाने में सफल होंगे, जिससे अधिकारियों से भी प्रोत्साहन मिलेगा। सेहत के लिहाज से वर्तमान मौसम की वजह से कुछ थकान और सुस्ती महसूस हो सकती है। हाइजीनिक रहें और यदि कोई इन्फेक्शन हो तो तुरंत इलाज लें। अपने अतिरिक्त वजन को घटाने की योजना बनाने के लिए यह एक उपयुक्त समय है। आप पिछले कुछ समय से अपने बढ़ते वजन को लेकर चिंतित रहे हैं और आज आप इसके समाधान की दिशा में कोई कदम उठाने में कामयाब होंगे। आपका संकल्प दृढ़ है और यह आपको सफलता दिलाएगा। आप आत्मविश्वास से भरे हुए हैं और कम समय में अच्छे परिणाम प्राप्त कर पाएंगे। अब बात करते हैं व्यक्तिगत वित्त की। आज का दिन इस क्षेत्र में कुछ नए फैसले लेने के लिए अनुकूल है। यदि आप बीमा पॉलिसी लेने का विचार कर रहे हैं तो यह दिन इस दिशा में कदम बढ़ाने के लिए उपयुक्त है। क्रेडिट कार्ड से जुड़े किसी निर्णय में भी आज लाभ मिलने की संभावना है। इसके अलावा रियल एस्टेट में निवेश करना आज आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है।
निवेश के अन्य अवसरों की बात करें तो आपकी राशि आज क्रिप्टोकरेंसी में रुचि दिखाने का इशारा कर रही है और यह आपके लिए लाभकारी हो सकता है। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग के क्षेत्र में कुछ नया करने का सोच रहे हैं तो आज का दिन इसे आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन है। इसके साथ ही किसी नए सॉफ्टवेयर का उपयोग करने या उसकी समीक्षा करने का भी यह उपयुक्त समय है, जो आपके काम में मददगार साबित होगा। टेक्नोलॉजी गैजेट्स में आज कोई नया प्रयोग करना आपके लिए शुभ रहेगा। यदि आप ई कॉमर्स या ड्रॉप शिपिंग बिजनेस में रुचि रखते हैं तो आज आपकी राशि इसके लिए अनुकूलता का संकेत दे रही है। ऑनलाइन बिजनेस में कुछ नए टिप्स आजमाना भी लाभकारी साबित हो सकता है। इसके अलावा आज का दिन स्टॉक मार्केट में निवेश या किसी अच्छे अवसर का विश्लेषण करने के लिए उपयुक्त है। आपकी राशि के अनुसार किसी छोटी यात्रा से आज आपको लाभ मिल सकता है, जो आपके भविष्य के लिए भी शुभ संकेत हो सकती है। इस बीच शिक्षा के क्षेत्र में कुछ नया सीखने का मौका मिलने पर उसे हाथ से जाने न दें, क्योंकि यह आपके लिए सफलता की दिशा में एक कदम होगा। स्वास्थ्य की बात करें तो आज आपके स्वास्थ्य और फिटनेस में सुधार लाने के उपाय करने का समय है। आज का दिन होम इंप्रूवमेंट के लिए भी शुभ है। यदि आप अपने घर में कोई बदलाव करना चाहते हैं तो इसे आगे बढ़ाने का समय है। यदि आपको किसी कानूनी सलाह की जरूरत है तो यह समय इसके लिए भी उपयुक्त है। लग्जरी से जुड़े मामलों में आपकी राशि लग्जरी प्रोडक्ट्स की ओर संकेत कर रही है, जो आपके लिए खुशियों का स्रोत बन सकते हैं। इसके अलावा किसी नई ऑटोमोटिव खरीदने या उसकी समीक्षा करने का भी यह अच्छा समय है। करियर में आगे बढ़ने के लिए करियर सलाह लेना या किसी अनुभवी व्यक्ति से मार्गदर्शन प्राप्त करना आज आपके लिए लाभकारी रहेगा। आज का उपाय, आज आप भगवान गणेश को 21 दूर्वा हरी घास अर्पित करें। इससे आपके कार्यों में सफलता और आशीर्वाद प्राप्त होगा। दूर्वा चढ़ाना विशेष फलदायक माना जाता है। यह माना जाता है कि दूर्वा अर्पित करने से भगवान गणेश जल्दी प्रसन्न होते हैं और आपकी बाधाओं को दूर करते हैं। भगवान गणेश को मोदक या लड्डू अर्पित करने से विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है, विशेषकर यदि आप पढ़ाई, व्यापार या नौकरी में सफलता की कामना करते हैं। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।